हेलो दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में गुणा बनाना सीखेंगे। एकदम बेसिक लेवल का गुणा बनाना सीखेंगे। यूँ कहे तो ज़ीरो लेवल का गुणा बनाना सीखने वाले हैं। तो जिन लोगों को गुणा बनाना बिल्कुल नहीं आता होगा, ये एकदम ज़ीरो लेवल का वे लोग गुणा नहीं बना पाते होंगे। यदि इस वीडियो को फुल वॉच कर लेते हैं तो उन लोगों को भी गुणा बनाना आ जाएगा। तो चलिए हम लोग सीखते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि गुणा को अंग्रेजी में क्या कहते हैं। तो हम बतला दें आपको कि गुणा को अंग्रेजी में Multiplication कहा जाता है। गुणा को अंग्रेजी में Multiplication कहा जाता है। अब चलिए गुणा बनाना सीखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो गुणा किसी संख्या में कराया होता है, किसी अंक या संख्या से गुणा किया होता है, यानी कि कराया होता है। तो सबसे पहले हम लोगों को देखना होता है जिससे गुणा करना होता है, जिसमें जिससे गुणा करना होता है, जिससे गुणा करना होता है उसका पहाड़ा यानी कि टेबल याद होना चाहिए। तो देखिए, यह संख्या है तेईस बयालीस चौंतीस, यह संख्या है ना, इसमें दो से गुणा कराया है, हुआ है। तो देखिए, हम लोगों को दो का पहाड़ा यानी कि टेबल याद होना चाहिए। तो चलिए, आपको हम तो जानते हैं कि दो का टेबल यानी कि पहाड़ा याद होगा, और नहीं याद है तो हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं, क्योंकि लिख देंगे तो समझने में आसानी होगी। चलिए, हम दो का टेबल यानी कि पहाड़ा लिख चुके हैं। अब चलिए हम गुणा करना सीखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको बतला दिए कि जिससे गुणा कराया होता है उसका टेबल यानी कि पहाड़ा याद होना चाहिए। तो टेबल तो हम लिख चुके हैं। अब देखिए क्या करना है यहाँ पर, जिससे गुणा करा, देखिए जैसे यहाँ पर देखिए दो से गुणा करना है, देखिए इसमें, तो सबसे पहले दो से गुणा करेंगे इसमें, फिर दो से गुणा करेंगे इसमें, फिर दो से इसमें, दो से इसमें, दो से इसमें, दो से इसमें गुणा, इस तरह गुणा कराया जाता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखना है कि देखिए दो के सामने यहाँ ऊपर क्या है, तो देखिए दो के सामने ऊपर पर चार है। देखिए हमको क्या करना है, दो का पहाड़ा चार बार पढ़ना है। कितना बार? चार बार। तो चलिए दो का पहाड़ा चार बार पढ़िए, कितना आ रहा है, तो दो इकाई दो, दो दूनी के चार, तीन छः, दो चौके आठ, यानी कि दो का पहाड़ा जब आप चार बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा, आठ आएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर आठ हम लिख देंगे। चलिए हम यहाँ पर आठ लिख रहे हैं। चलिए हम यहाँ पर आठ लिख दिए, चार लिखा हुआ था इसलिए दो का पहाड़ा हम चार बार पढ़े और आठ यहाँ पर लिख दिए। अब इसी तरह क्या करना है, अब देखिए इस चार का तो काम हो गया। अब देखिए इस दो से इस तीन में अब गुणा करना है, बारी बारी से गुणा करते जाना है। गुणा का मतलब यही होता है, बारी बारी से गुणा करते जाइए। सबसे जो पहले है उसमें, फिर उसके बाद वाले में, फिर उसके बाद वाले में। चलिए फिर दो से गुणा कराए तो तीन में, तो दो का पहाड़ा आप तीन बार पढ़िए, चार दो तीन छः, यानी कि जब दो का पहाड़ा आप तीन बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा, छः। तो छः यहाँ पर आपको लिख देना है, कुछ सोचना नहीं है, जितना आ रहा है ना उतना लिख देना है। अब चलिए, अब देखिए चार का काम हो गया, तीन का भी काम हो गया। अब देखिए, अब देखिए अब दो है ना, तो दो में गुणा करेंगे, दो से दो में गुणा करेंगे, यानी कि दो का पहाड़ा हम दो बार पढ़ेंगे। तो दो इकाई दो, दो दूनी के चार, यानी कि दो का पहाड़ा जब आप दो बार पढ़ेंगे तो चार आएगा। तो हम यहाँ पर चार क्या करेंगे, लिख देंगे।
देखिए हम लिख दिए, कुछ सोचना ही लिख देना है। अब देखिए अब देखिए, अब दो से गुणा होगा चार में तो दो के पहाड़ा चार बार पढ़ेंगे, यानी कि दो का टेबल चार बार पढ़ेंगे। चलिए, दो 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 इकाई दो दो दूनी के चार, दो तीन छः, दो चौका आठ, यानी कि जब दो का पहाड़ा चार बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा, आठ आएगा। तो हम यहाँ पर आठ लिख देते हैं। देखिए आठ आसानी से लिख दिए। अब देखिए क्या करना है, अब देखिए इसका भी काम हो गया, इसका भी काम हो गया, इसका भी, इसका भी काम हो गया। इसको ध्यान में रखना है कि किस किस का काम हो गया। अब चलिए, अब दो से गुणा कराएंगे तीन में, तो दो के पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे। तो जब आप दो के पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे, दो इकाई दो, दो दूनी के चार, दो तीन छः, तो तीन बार जब दो का पहाड़ा पढ़ेंगे तो छः आएगा। तो छः हम यहाँ पर लिख देंगे, कुछ सोचेगा नहीं, छः लिख देंगे। अब चलिए इसका भी काम हो गया, अब इस यह बच गया। अब देखिए अब दो का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर दो लिखा है, तो दो का पहाड़ा जब आप दो बार पढ़ेंगे तो चार आएगा, तो यहाँ पर हम चार लिख देंगे आसानी से। तो यह हमारा गुणा बनकर कंप्लीट हो चुका है। चलिए एक बार और समझ लेते हैं क्या क्या किया। चलिए सबसे पहले क्या किया, इस दो से इस चार में गुणा करा दिए, यानी गुणा करने का मतलब उसका पहाड़ा उतना टाइम पढ़ना होता है। तो चलिए दो का पहाड़ा जब हम चार बार पढ़े तो आठ आ गया। अब चलिए दो का पहाड़ा जब तीन बार पढ़े तो छः आ गया, दो तीन छः। अब देखिए दो के पहाड़ा दो बार पढ़े तो कितना है, दो दूनी के चार आ गया। अब चलिए दो का पहाड़ा जब चार बार पढ़े तो आठ आ गया। अब चलिए दो के पहाड़ा जब तीन बार पढ़े तो छः आ गया, फिर दो के पहाड़ा जब दो बार पढ़े तो चार आ गया। तो यह आप बा, यह आपको बात ध्यान में रखना है कि किस किस का काम हो गया है और किसका बचा हुआ है। इस तरह बारी बारी से गुणा करते रहना है, तो इस तरह गुणा बनकर कंप्लीट हो जाए। देखिए हम जानते हैं कि बहुत छोटा छोटा सा यह पार्ट था, लेकिन यह छोटा छोटा पार्ट आपको याद होना चाहिए, कैसे Multiplication कराया जाता है, कैसे होता है, यह आपको जानना आवश्यक था। बहुत सारे लोग को ऐसे छोटे छोटे मैथ में प्रॉब्लम होता रहता है, इसीलिए वह मैथ छोड़ देते हैं। तो आपको छोड़ना नहीं है, बस सीखते रहना है, और सीखिए और सीखिए, तब ना आपका मैथ में कॉन्फिडेंस आता जाएगा। नहीं तो आप सोचते हैं कि मैथ में हम एकदम से वीक है, आता ही नहीं है, साफे छोड़ देते हैं। देखिए आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है, इसलिए आप मैथ से डरते हैं और मैथ छोड़ने का प्रयास करते हैं। तो मैथ छोड़ने का प्रयास मत कीजिए, मैथ बनाने का प्रयास कीजिए। जितने आप रिवाइज करेंगे उतने आपका मैथ में कॉन्फिडेंस आता जाएगा। मैथ रिवाइज का ही होता है खेल, सारा खेल रिवाइज का ही होता है, प्रैक्टिस मारते जाइए। चलिए यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट और शेयर कीजिएगा, और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन घंटी को दबा लीजिएगा।